So, Hey What's Up Guys, कैसा आप सबी? So, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Redmi Note 11 स्मार्टफोन के बारे में और इसके लिए फाइनली इंडिया में Xiaomi का Hyper OS का जो अप्टेट है वो रोल आउट रोना इस्टार्ट हो चुका है सभी यूजर्स के लिए तो पहले वाला अप्टेट था वो आपको काफी कम यूजर्स को देखने को मिलता काफी limited यूजर है उन्हीं को ही अप्टेट है वो मिलता लेकिन ये जो अप्टेट है वो सभी यूजर्स को मिल चुका है और इस अप्टेट के अंदर आपको और पर प्रेस करेंगे ना ताकि फ्यूजर में अगर और कोई अप्टेट आता है तो इसी तरीके से वीडियो आपको मारे चैनल पर मिल जाएगी और वीडियो का लाइक टार्गेट है 1800 लाइस का तो यापर कम्प्लीट करा देना सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इस अप्टेट के बारे में सो अप्टेट की टोटल साइज है वा आपको मिलती है 1.2GB और इस अप्टेट के अंदर आपको प्रोलाउट किया गया है अब बात करते हैं फर्स्ट चेंज के बारे में जो की है मार्च 2024 का सेक्रूटी पेच लेवल अप्टेट तो इस टाइम पर हम लोग कह सकते हैं एक मत ओल्ड सेक्रूटी पेच लेवल का जो अप्टेट है वो यहां पर शाओमी की तरफ से उसको यहां पर इंस्ट्रोल करने की जूरत नहीं है यह वाला नया वाला कंट्रोल सेंटर है वो आपको कैसा लगा बताना कमेंट सेक्शन के अंदर बाकी यह जो एडिट का ओप्शन है इस पर आप लोग क्लिक करके किसी ओप्शन को आप लोग एड़ भी कर सकतो और उसको रिमूब भी कर सकतो तो यह सारी चीज़े यहां से होगी बाकी सेटिंग का जो आइकन है वो आपको यही से एक्सिस करना होगा इस पर आप लोग क्लिक करोगे तो डायरेक्ट सेटिंग अप्लिकेसन है वो यहां पर ओपन हो जाएगी अब जैसे सेटिंग अप्लिकेसन आप लोग को याँ पर पता लगेंगे, बाकि जितने भी जो fonts हैं, उन सभी को change किया गया है, font से मेरा मतलब है जितने भी आपको याँ पर यह जो text नजराते हैं, इन सभी text को इस update के अंदर finally आपर change कर दिया गया है, बाकि जो आप लोग देख सकतो, brightness slider है, उसकी style है, वो आपको advanced feature है, वो देखने को मिल जाते है, control center के अंतर, next change है, वो आपको मिलता है, कुछ इस type का super folder, इस पे आप लोग edit पे जाओगे, तो double XL की भी size है, enlarge की भी size है, और regular की भी size है, तो तीनों आपको size मिल जाती है, बाकि इस type का आप लोगों को blur effect है, वो भी देखने को मिलत जाती है, किसी भी परकार का जो change है, वो इस update के अंदर आप नहीं किया गया है, Xiaomi की तरब से, बाकी phone चलने में काफे ज़्यदा smooth है, animation के अंदर, किसी भी परकार की आप लोगों को problem है, वो याँ पर नहीं होगी, आप बात करते हैं, इस update के सबसे बड़े change के बारे में, जो आपको इस पर click करके रखना है, अभी मैंने password लगा के रखें, तो आपको phone को unlock करना है, अभी ये जो आपकी phone की default lock screen है, काफी ज़्यदा boring नजर आती है, और ये मैंने change करके कुछ इस type से आप बनाया है, तो आप लोग नीचे की तरफ swipe करोगे, तो आपको classic name की एक ये window मिले और इन सबी screens के अदर आप लोग देख पार होंगे, वोल्ट पर है, वो भी change हो रहे है, बाकी cloak की style है, वो भी change हो रही है, और cloak के जो fonts है, वो भी आपर change हो रहे है, तो ये सारी आपको designs मिल जाती है, वापस से आप लोग नीचे की तरफ swipe करोगे, तो रोम बस नेम की एक औ apply कर पाऊगे, या फिर आप लोग इसको customize भी कर पाऊगे, वापस से आपको नीचे की तरफ swipe करना है, तो magazine name की एक और आपको यहाँ पर यह जो window है, वो नजर आ जाएगी, और इसके अंदरी भी आपको अलग-अलग screens है, वो देखने को मिलती है, अभी जैसे कि मान लोग इ या फिर जो font है, वो थोड़ा पीछे की तरफ चला जाएगा, और इस type का आप लोगों को depth effect है, वो यहाँ पर मिल जाएगा, और इसके अंदर आप लोग wallpaper है, वो भी आपर change कर पाऊगे, जैसे कि wallpaper का यहाँ से option है, अब जो आपको wallpaper पसंद आता है, वो आप लोग लगा सकत तो इस वाले wallpaper को मैंने select किया है, अभी इसको हम लोग थोड़ा बड़ा करके देखते हैं, suppose कर ले ना, यह आपकी यहाँ पर profile photo है, तो depth effect है, सबसे पहले तो आप लोग उसको own करके, यह जो life वाला option है, वो यहाँ पर पीछे की तरफ चला जाएगा, बाकि आप लोग इस प मैंने लिख दी है, बाकि आप लोग इसकी style चेंज कर सकतो, कुछ इस type से, कुछ इस type से, इस type से, टोटल आप लोगों को अलग-अलग 6 style है, वो देखने को मिल जाएगी, और इसकी size बगेर अब भी आप लोग छोटी बड़ी कर पाओगे, profile को set करने के लिए simply आपको पहल तो बेक आजाने है, और अब आप लोगों को इस photo को adjust करने है, तो यहाँ से हमने जैसे कि मान लोग कुछ इस type से adjust किया है, तो यह जो depth effect है, वो कुछ इस type से apply हो जाएगा, और बाकि आप लोग इसके जो colors है, वो भी आपर change कर पाओगे, जैसे कि color वाले option के अंदर हम लोग चले जाते हैं, अब यहाँ पर आपको डेरो सारे color है, वो देखने को मिल जाएंगे, purple color आपको देखने को मिल जाएगा, या फिर अलग अलग pink, red color आपको option मिल जाएंगे, जैसे कि purple color हमने येवाल apply किया है, तो इसकी intensity को आप लोग change करके purple color को dark भी कर पाओगे, और जो light purple ह उसको भी आप लोग apply कर पाओगे, तो कुछ इस type से आप लोगों को इसके अंदर effect है, वो देखने को मिल जाएंगे, बाकि यहाँ से आप लोग directly इस पर click करके, इसका color है वो wallpaper के हिसाब से भी आप चेंज कर पाओगे, first वाले पर click करोगे, तो wallpaper के हिसाब से जो भी color suitable है, व वो color है, वो automatically यहाँ पर apply हो जाएगा, तो किसी type के problem नहीं आएगी, बाकि clock काई style है, वो आप लोग अलग अप लोग apply कर पाओगे, और इसका भी जो color है, वो आप लोग change कर पाओगे, तो मतलब कि काफी अलग अलग feature है वो Xiaomi की तरफ से, इस update के अंदर add किये गए है, वाप बसे आप लोग बेक आजाओगे, filter के अंदर आप लोग जाओगे, तो यहाँ पर आपको अलग अलग filters है, वो नजर आजाते, mate effect को अगर आप लोग apply कर दोगे, तो इसके अंदर भी एक नई screen है, वो यहाँ पर आचुकिये, और इसके अंदर आप लोग अलग अलग ये filters apply क चरोगे ना, तो यहाँ पर इस wallpaper को देखके, काफी सारी user को nothing wallpaper है, उसके आपर याद आ गई होगी, तो इस type के आपको कुछ effects मिल जाते हैं, तो गई सारे ही लग बग मैने features हैं, वो आपको बता दिये हैं, तो आप लोग कुछ इस type से इसको यहाँ पर edit कर पाओगे, और ऐस चैनल को भी आपर subscribe कर लेना, camera UI को एक बार check out करते हैं, तो आप लोगों को इस type की यह नई वाली camera UI है, वो देखने को मिल जाती है, यह जो lens change करने का option है यह अपने हिसाप में यहाँ पर एक काफी आप लोगों को नया interesting change है, वो देखने को मिलता है, इसी hyper OS update के अंदर, बाक कि इसके अंदर कोई भी change है, वो यह अपन नहीं है, आप लोगों को अगर इस वीडियो का next part चीए, तो बताना comment section के अंदर, और वीडियो कर आपको पसंद आती है, तो वीडियो को like कर सकतो, channel को भी subscribe कर लेना, और यह update है, वो सभी users के लिए roll out हो नई start हो चुका है, तो एक पर check out कर लेना, मैं मिलता है आप लोगों से next video में, जे हिंद वन्दे मातरम